Hello everyone, welcome back my channel. मैं हूं दीपिका। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कौन-कौन से स्किन के लिए कौन-कौन से फेशियल बेस्ट रहती है, क्योंकि मैंने ये भी क्वेश्चन देखे हैं कि हमें समझ में नहीं आता कि कौन से स्किन के लिए कौन सी फेशियल बेस्ट रहेगी। कल मैंने जो वीडियो बनाई थी, वीडियो अपलोड किया था, वो स्पेशली पिगमेंटेशन के लिए थी कि अगर आपके स्किन पे पिगमेंटेशन है तो आपको कौन से फेशियल लेने चाहिए और जिससे कि आपको रिजल्ट भी अच्छा आएगा। आज हम लोग जानेंगे कि स्किन स्किन के according कैसे आप फेशियल को चूज़ कर सकते हो। तो जब हमें अपने स्किन के टाइप्स पता है कि हमारे स्किन कितने तरह, हमारे स्किन किस तरह की है, हमारे स्किन में क्या प्रॉब्लम है, हमारे स्किन पे क्या चाहिए। बहुत से लोगों का होता है कि हमारे स्किन पे पिगमेंटेशन है, बहुत से लोगों का होता है कि हमारे स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, बहुत ज़्यादा ड्राई है, बहुत ज़्यादा मतलब कॉम्बिनेशन है, तो हमें कौन सा फेशियल लेना चाहिए। ऐसे ऐसे क्वेश्चन अधिकतर लोगों के माइंड में घूमते रहते हैं कि हम फेशियल करवाने तो जा रहे हैं मगर हमें कौन सा फेशियल लेना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हमें फेशियल दे भी दिया जाता है लेकिन हमारे स्किन पे कोई भी ग्लो नहीं आता, कोई भी रिजल्ट नहीं होता, फिर आप डिमोटिवेट हो जाते हो। तो आज की क्लास में डे 25 डे में हम यही सीखेंगे कि स्किन स्किन के according आपको facial kit कैसे चूज़ करना है, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट नंबर में हम बात करेंगे कि हमारे पास ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जिनके स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है। अब गर्मी आ गई है और सर्दियों में तो स्किन ड्राई ही रहती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि गर्मियों में स्किन ड्राई नहीं रहती है, स्किन गर्मियों में भी ड्राई रहती है। बहुत से लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ही ड्राइनेस रहती है। तो हमें क्या करना चाहिए, जैसे कि ड्राई स्किन वालों के लिए ऐसे कोई फेशियल नहीं आती है कि ये स्पेशली ड्राई स्किन के लिए है। अगर लिखी भी होती है ड्राई स्किन के लिए तो हमें अपना दिमाग थोड़ा सा लगाना होता है कि हम ऐसा क्या करें जिससे कि इनकी ड्राइनेस थोड़ा सा दूर हो जाए, ठीक है। ड्राई स्किन पे एक नॉर्मल स्किन पे हम कोई भी फेशियल दे सकते हैं, उस पे ग्लो आएगा, लेकिन बात आती है ड्राइनेस कैसे दूर होगी। तो ड्राइनेस के लिए हमें फेशियल्स ऑयल यूज़ करना है जिससे कि उनके स्किन पे ड्राइनेस नहीं रहेगी और स्किन की जो ड्राइनेस है वो भी खत्म हो जाएगी, उनके स्किन पे मॉइस्चर रहेगा, ठीक है। ड्राई स्किन वालों के लिए हमेशा कैप्सूल्स यूज़ करना है और ये कभी भी मत सोचना कि facial kit के साथ ऑयल आएगा। ये कैप्सूल्स हमें अलग से बाय करने पड़ते हैं, अलग से अपने पास रखने पड़ते हैं, क्योंकि हमारे पास क्लाइंट्स तरह तरह के होते हैं, उनके स्किन पे जो प्रॉब्लम है वो हमें ही देखना होता है, तो उसके according हम उनको फेशियल्स देते हैं। अब हम बात करते हैं जिनके स्किन नॉर्मल है। अब नॉर्मल स्किन वालों को हमें क्या देना चाहिए? नॉर्मल स्किन वालों को ये देखना है कि स्किन तो नॉर्मल है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लेकिन उनको चाहिए कि हमारी स्किन ग्लो करे। तो ऐसा आप कोई facial kit चूज़ करें जिससे कि ग्लोइंग facial kit हो, उनकी स्किन ग्लो करे। जैसे कि आप फ्रूट फेशियल, जैसे कि आप फ्रूट फेशियल दे सकते हैं। फ्रूट facial kit से हमारी स्किन ग्लो करती है। फ्रूट फेशियल बहुत से लोगों को सूट करती है और बहुत सारे ऐसे भी किट आते हैं जिसमें ऑल स्किन टाइप लिखा होता है, तो नॉर्मल स्किन वालों को ऐसे facial kit दे सकते हैं। इसके बाद आती है ऑयली स्किन वाले।
अब ऑयली स्किन वालों को हम कौन सा फेशियल दें जिससे कि उनकी जो स्किन पे ऑयल रिड्यूस होती है वो थोड़ा कम हो जाए। तो जिनके भी स्किन ऑयली होती है, उनके स्किन पे ना कभी भी facial kit के साथ जो क्रीम आती है, वो हमें क्रीम को स्किप कर देना चाहिए ऑयली स्किन वालों के लिए, जिससे कि उनके स्किन पे और भी ऑयल रिड्यूस ना हो। जैसे कि आप सभी को पता है कि क्रीम थोड़ा मॉइस्चराइज टाइप होती है, मॉइस्चराइजर के टाइप होती है तो ड्राई स्किन वालों के लिए ये फ़ायदेमंद है, ऑयली स्किन वालों के लिए ये फ़ायदेमंद नहीं है। ठीक है? तो ऑयली स्किन वालों के लिए भी आप लोगों को समझ आ गया और भी आप facial kit चूज़ कर सकते हैं। सिर्फ़ क्रीम को आप स्किप कर सकते हैं। बाकी आप कोई भी फेशियल जैसे कि आप स्किन ग्लोइंग वाला फेशियल दे सकते हैं, स्किन वाइटनिंग ब्राइटनिंग फेशियल दे सकते हैं, स्किन फेयर है तो आप लोटस के फेशियल दे सकते हैं। तो ऑयली स्किन वालों को ऐसे फेशियल दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं कॉम्बिनेशन स्किन वालों को। तो कॉम्बिनेशन स्किन वालों पे थोड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि इस कॉम्बिनेशन वालों के लिए ऐसा कोई भी स्पेशल किट नहीं बनी है। सारे facial kit वही होते हैं, बस थोड़ा सा हमें अलग टिप्स आजमाने पड़ते हैं, थोड़े से हमें अलग टिप्स करने होते हैं। ठीक है? तो कॉम्बिनेशन वाले स्किन वालों के लिए हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं, बस हम ये कर सकते हैं कि अगर स्किन कहीं पे ज़्यादा ऑयली है, ज़्यादा ऑयली है, अगर कॉम्बिनेशन स्किन में क्या होता है ना कि टी जोन एरिया ऐसे ऑयली होती है, बाकी ड्राई होती है। तो हमें क्रीम की इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन थोड़ा कम करना चाहिए, क्योंकि फुल फेस ऑयली नहीं है, टी जोन एरिया ही ऑयली होती है, तो हम पूरे पूरे फेस पे स्किप नहीं कर सकते। ठीक है, साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि अगर उनकी स्किन फेयर है तो हम वाइटनिंग ब्राइटनिंग फेशियल दे सकते हैं। अगर उनकी स्किन अगर उनके स्किन थोड़ा सा फेयर है तो आप गोल्ड फेशियल चूज़ कर सकते हैं। अगर उनके स्किन थोड़ी सी डस्की है तो उनके स्किन पे आप पर्ल फेशियल, डायमंड फेशियल ऐसे फेशियल को चूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं जिनके स्किन पे पिगमेंटेशन है, तो पिगमेंटेशन वालों को पिगमेंटेशन वाली फेशियल ही दे सकते हैं, जैसे कि पपाया facial kit. ज़्यादातर लोगों को ये सूट करता है papaya facial kit. Facial kit हमेशा पिगमेंटेशन वालों को देनी चाहिए और उससे रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। पिगमेंटेशन भी धीरे धीरे लाइटन होने लग जाते हैं और डार्क पैचेस हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, काले काले दाग धब्बे हैं तो धीरे धीरे लाइट होने लग जाते हैं। तो जिनके भी पिगमेंटेशन है उनको पपाया फेशियल देना है। और इसके बाद हम बात करते हैं कि अगर कोई ब्राइडल्स है, ऐसी कोई क्लाइंट्स आ जाती है जिन जो ब्राइडल्स है, लेकिन उनके स्किन थोड़ी सी डस्की है या फिर उनके स्किन फेयर भी है, लेकिन उनके स्किन को ग्लो चाहिए, जैसे ब्राइडल्स होते हैं उनको ग्लोइंग फेशियल तो चाहिए ही। ऐसे में हम देते हैं ओ थ्री प्लस का फेशियल और उसके बाद हम देते हैं शहनाज के फेशियल और ऐसे में उनको गोल्ड की फेशियल दे सकते हैं। ब्राइडल्स को आप ये दो तीन चार फेशियल दे सकते हैं। तो इसके बाद थोड़ा सा ये भी बात कर लेते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि एज को भी ध्यान रखना होता है। एज भी हमें देखनी होती है कि इनकी एज क्या है। जितने भी facial kit हमने लिए हैं, जितने भी मैंने बताए हैं, उनको आपको एज भी उनके नोटिस ज़रूर करना है, क्योंकि जो पार्लर वाले होते हैं, जो पार्लर में काम कर रहे होते हैं, उनको सभी कुछ देखना होता है, उनकी स्किन भी देखनी होती है और उनकी एज भी देखनी होती है। एज के according स्किन पे प्रॉब्लम्स होते हैं, उसके according हमें facial kit को चूज़ करना होता है।
इसीलिए हमारे फेशियल का रिजल्ट नहीं आता है, क्योंकि हम गलत फेशियल चूज़ करते हैं, गलत फेशियल से दे देते हैं तो उनको रिजल्ट नहीं आता है। कई बार ऐसे कंप्लेंट्स आते हैं कि आपने ये फेशियल किया था, हमें कोई रिजल्ट नहीं मिला। तो हमें ऐसे ध्यान रखना होता है कि इनकी एज क्या है, इनके स्किन पे प्रॉब्लम क्या है, गर्मी है, सर्दी है, किस तरह से हमें फेशियल देनी चाहिए, ये सारे टेक्निक आप लोगों को पता होना चाहिए। तो आज के वीडियो में हमने सीखा कि स्किन स्किन के according हमें facial kit कैसे देनी चाहिए, कैसे फेशियल्स का ग्लो आएगा, कौन कौन से स्किन प्रॉब्लम में कौन कौन से फेशियल देने चाहिए, एज हमें कैसे नोट करनी है, एज के according हमें facial kit कैसे चूज करनी है। तो I hope आप लोगों को आज की वीडियो समझ में आई होगी। Beautician course का 25 डे में आज हमने सीखा है कि स्किन के according हमें facial kit कैसे चूज करनी है, फेशियल्स हमें कैसे देनी है। इसके लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।